नमस्कार welcome back to your own channel wealth saga nineteen of November 2024 Tuesday का दिन। मॉर्निंग से ही मार्केट में क्या माहौल था? मार्केट ऊपर जा रही थी, stocks भाग रहे थे, इन्वेस्टर्स के चेहरे पे गुदगुदाहट, मुस्कुराहट दिखाई पड़ रही थी। लेकिन by the end of the day पूरे की पूरी मार्केट में पूरा का पूरा मज़ा किरकिरा हो गया। अल्टीमेटली मार्केट बहुत तेज़ी से शार्पली लास्ट एक घंटे में गिरी, क्योंकि इस प्रकार की न्यूज़ आई कि यूक्रेन ने रशिया के against A T A C M S missile छोड़ दी। अब कई सारे लोगों को लगा ये कोई भयानक न्यूक्लियर मिसाइल छोड़ दी गई है जो कि यूक्रेन ने छोड़ दी हो, बहुत बड़ा World War होगा। दोस्तों पहली चीज़ तो ये पता होना चाहिए है, है क्या A T A C M S. So दोस्तों ये कुछ नहीं है, आर्मी टैक्टिकल मिसाइल सिस्टम है, जिसका मतलब ये है भैया दो तरह के टारगेट होते हैं। जब कभी भी अटैक करना होता है तो दो ही तरह के टारगेट होते हैं, एक होते हैं टैक्टिकल टारगेट और एक होते हैं स्ट्रैटेजिक टारगेट। स्ट्रैटेजिक टारगेट मतलब किसी कंट्री का बहुत बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट, बहुत बड़ी रिसर्च फैसिलिटी, डीआरडीओ की बहुत बड़ी फैसिलिटी, तो इस तरह के यू नो बहुत बड़ा एम्यूनिशन डंप, तो इस तरह के स्ट्रैटेजिक टारगेट्स होते हैं। कुछ टैक्टिकल टारगेट होते हैं जो नॉर्मल लड़ाई में मिसाइलें छोड़ी जाती रहती हैं। तो दोस्तों ईरान इसराइल में जो मिसाइलें छोड़ी जा रही थी, they were kind of tactical target missile only, कोई स्ट्रैटेजिक टारगेट को हार्म नहीं किया गया है। हाँ, ये बात अलग है कि एक हज़ार दिन क्रॉस हो चुके हैं इस रशिया यूक्रेन के वॉर के, और ऐसे पता नहीं कितनी बार आर्मी टैक्टिकल मिसाइल सिस्टम्स को एक्टिवेट किया है यूक्रेन ने पहले भी। This is nothing new at all, so please for God sake इसको ये नहीं सोचना है कि कोई बहुत बड़ा World War होने वाला है। हाँ, लेकिन एक स्टेप रशिया ने ज़रूर लिया है जिसकी वजह से मार्केट में थोड़ा सा पैनिक था, स्पेशली आज जब एक हज़ार दिन रशिया यूक्रेन के वॉर के कंप्लीट हो चुके हैं, तो रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन जी ने एक डिक्री साइन करी है जिसके जिसके मद्देनज़र न्यूक्लियर वेपन के यूसेज को का जो थ्रेशोल्ड है उसको कम कर दिया गया। अब क्या है, न्यूक्लियर वेपन को यूज़ करने के लिए ऐसा नहीं होता है कि मॉर्निंग में उठे हुए लगा कि हाँ यार आज सुबह सुबह यूक्रेन पे एक न्यूक्लियर बम गिरा देते हैं, ऐसा नहीं है। There is a threshold, एक थ्रेशोल्ड होता है कि भाई इतने किलोमीटर अगर यूक्रेन अंदर आ गया रशिया के तो हम न्यूक्लियर बम चला देंगे, या फिर इतने जवान हमारे मर गए तो हम न्यूक्लियर बम चला देंगे। तो there is a threshold. So उन्होंने अपने इस थ्रेशोल्ड को रिड्यूस किया है, मतलब अपनी जो अपनी जो सहनशीलता है उसको कम किया है, और ये नई डिक्री साइन करी है keeping in view the same, जिसकी वजह से मार्केट में ज़्यादा पैनिक आया, क्योंकि अब ऐसा मार्केट को लगा, ऐसा मार्केट ने अज्यूम किया कि रशिया बहुत ही जल्दी अगर यूक्रेन ने कुछ स्लिप अप किया तो रशिया न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा सकती है। सो मेरे हिसाब से दोस्तों it is not such an easy task and Russia is not such an irresponsible country. अब दोस्तों उन्होंने आउटलाइन क्या किया है, उन्होंने न्यू डॉक्ट्रिन के हिसाब से Russia will consider using nuclear power against a non nuclear state if they are supported by nuclear powers. अभी तक क्या था कि अगर कोई न्यूक्लियर नॉन न्यूक्लियर स्टेट है तो उसके अगेंस्ट वो न्यूक्लियर पावर यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन अभी उन्होंने क्या कहा है कि नॉन न्यूक्लियर स्टेट के अगेंस्ट भी न्यूक्लियर पावर वो यूज़ करेंगे अगर उनको न्यूक्लियर पावर सपोर्ट कर रहा है। तो कहने का मतलब यह है कि यूक्रेन को अगर अमेरिका सपोर्ट कर रहा है तो यूक्रेन के अगेंस्ट न्यूक्लियर पावर यूज़ किया जा सकता है, दैट्स ऑल। भाई इससे ज़्यादा हम आर्मी के बारे में और you know defence forces और स्ट्रेटेजिक लेवल पे बातचीत नहीं करेंगे। मार्केट में अपने आप को रिसेट करते हैं। अल्टीमेटली क्लोज हुआ है Nifty 50 65 points plus, Nifty bank close हुआ है 262 पॉइंट्स प्लस। अभी मैं आपको चार्ट पे दिखाऊंगा, पूरी की पूरी कहानी आपको समझ में आ जाएगी। तो ये A T A C M S missile का जो भूत है वो आपके दिमाग से उतर जाना चाहिए और जो आपका फ्रेंड है जिसके दिमाग पे चढ़ा हुआ है उसको ये वीडियो पक्का शेयर कर देना। फिलहाल दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया मॉर्निंग में एक खुशनुमा माहौल था। मॉर्निंग में stocks बहुत ज़बरदस्त तरीके से भाग रहे थे, 2400 stocks भाग रहे थे, गिरने वाले stocks 400 थे, मतलब एक स्टॉक अगर गिर रहा था उसके अगेंस्ट 6 स्टॉक भाग रहे थे। लेकिन by the end of the day ultimately क्या हुआ, जितने स्टॉक गिर रहे थे अगर एक स्टॉक गिर रहा था तो उसके अगेंस्ट दो स्टॉक भागने वाले रह गए थे। तो मतलब मार्केट में एक अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ा from the higher levels. In fact जो प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ी है वो ग्लोबल मार्केट्स में भी थोड़ी थोड़ी दिखाई पड़ रही है, यूरोपियन मार्केट्स में भी थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ी, डाउ जोन्स में भी माइल्ड सा प्रेशर दिखाई पड़ रहा है, लेकिन गिफ्ट निफ्टी अभी भी अपना हरियाली में ट्रेड कर रहा है। अब दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें कि इस तरह की मार्केट में न्यूज़ कैसे आई, क्यों आई और एकदम से मार्केट में क्लोज होने से पहले ही क्यों आई, तो दोस्तों ये सारी की सारी न्यूज़ प्लांटेड होती हैं। दोस्तों मैं आपको पहले भी कल के दिन मैंने आपको बताया था कि निफ्टी बैंक में आपको ये जो लेवल है यहाँ तक की अपसाइड की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए जो कि है 51,200 लेवल्स। ऑलमोस्ट 51,000 तक के लेवल्स को निफ्टी बैंक ने अचीव किया, क्योंकि दोस्तों अभी अगर आप देखें निफ्टी बैंक के चार्ट को तो निफ्टी बैंक के चार्ट में अभी भी वीकनेस ही है, लेकिन ये एक पुल बैक की एक्सपेक्टेशन थी हमको, क्योंकि ये जो चार्ट है ये चार्ट कंप्लीट तो तभी होगा ना जब ये ऐसे पुल बैक करके नीचे गिरेगा। सो ये जो पुल बैक की एक्सपेक्टेशन थी, ये पुल बैक की एक्सपेक्टेशन थी हमको 51,200 के लेवल्स तक। और ये भी चीज़ हम लोगों ने कल शाम को डिस्कस करी थी कि मार्केट में पॉजिटिविटी की एक्सपेक्टेशन तभी रखनी है जब एटलीस्ट ये लेवल तो सस्टेन करे मार्केट, तभी तो हमको पॉजिटिविटी की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। बट अल्टीमेटली अगर आपको देखें तो क्या हुआ क्या है, I just show it you here. Last 15 minutes के चार्ट में अगर आप देखें तो मार्केट ने जैसे ही 51,000 के लेवल्स को टच किया, this is 51,000 level, 51,000 के लेवल्स को टच किया और वहीं से प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ना शुरू हो गई। बात समझ में आई? सो ये जो पॉजिटिविटी थी, ये पॉजिटिविटी थी जो शॉर्ट कवरिंग की पॉजिटिविटी थी वो ऑलरेडी हुई। मॉर्निंग में हम लोगों ने 50,600 की कॉल ऑप्शन को बाय किया था, वो तो इन द मनी हुआ है। Ultimately Nifty bank went as high as 51,000 levels. वहीं निफ्टी 50 के बारे में बात करें, अगर आपको याद है अच्छे से तो 23,800 के लेवल्स के बारे में हमने डिस्कशन किया था कि अगर इसके ऊपर क्लोजिंग होती है then only we should say कि हाँ थोड़ी सी पॉजिटिविटी है और इसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो पॉजिटिविटी का आगे का माहौल क्लियर होगा। अल्टीमेटली अगर आप आज के दिन के बारे में बात करें तो मार्केट में हुआ क्या है, 15 मिनट्स की कैंडल पे जाते हैं, अगर आप देखें तो मार्केट ने प्रिसाइजली if not twenty three eight hundred, मतलब दो तीन बीस पच्चीस पॉइंट को अगर छोड़ दें तो ऑलमोस्ट 23,800 के लेवल्स को मार्केट ने टच किया और यही वो लेवल था, क्रूशियल लेवल था जिसके ऊपर मार्केट को सस्टेन करना ज़रूरी था to continue it its upside further. Ultimately हुआ कि 23,800 के लेवल्स को टच किया और वहीं से गिरावट हुई। बाकी ये जो जो न्यूज़ आई हैं A T A C M S missile system, ये सब चीज़ें ये सब चीज़ें मार्केट में आ, मार्केट को गिराने के लिए ही होती हैं ताकि मार्केट में इन्वेस्टर्स में पैनिक आए। अल्टीमेटली मार्केट का जो स्ट्रक्चर है वो वीक है, जितना पुल बैक हम लोग को एक्सपेक्टेड था वो पुल बैक मार्केट में आया। मैं अभी फिर से बोल रहा हूँ कि अगर मार्केट अगले दिन फिर से अगर इस लेवल के ऊपर सस्टेन करती है तो एक पॉजिटिव नोट पर हमें आगे के मोमेंटम को एक्सपेक्ट करना चाहिए, बट इंपॉर्टेंट लेवल के ऊपर सस्टेन करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन सस्टेन करेगा कैसे? जब यहाँ पर अगर आप देखें तो जो बड़े बड़े चचा हैं वो तो सेल पे सेल किए जा रहे हैं। नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर 2024 आज के दिन के F I D data को देखें तो एफ आई एस चचा फिर से आज के दिन सेल करे बैठे हैं 3400 करोड़ की। डी एस की तरफ से बाइंग है 2800 करोड़ की, तो ऑलमोस्ट अच्छी खासी एक सेलिंग एफ आई एस के द्वारा हुई है आज के दिन। I am pretty confident कि ऊपर के लेवल पर उन्होंने कुछ माल को डेफिनेटली निकाला होगा और अपने पास कुछ कैश फ्री किया होगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस समय मार्केट में stocks बायबल नहीं है, बहुत अच्छे stocks बहुत अच्छे लेवल्स पर आ गए। इनफैक्ट हम लोगों ने भी कुछ stocks को अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया आज के दिन। कौन सा stocks को ऐड किया उसको हम लोग फर्दर डिस्कस करेंगे आ, इसके बाद के वीडियो में। टॉप गेनर्स के बारे में बात रहे हैं, एम एंड एम में चार परसेंट की तेज़ी थी, Tech Mahindra was up two and half percent, H D F C bank was up two percent, Trent, Eicher Motors were the other top gainers. Top losers के बारे में बात करें, एस बी आई लाइफ ढाई परसेंट डाउन था। इसके अलावा हिंडाल्को, रिलायंस में गिरावट थी, H D F C life, Tata Consumers were the other top losers. वहीं बात करें दोस्तों कहाँ पर अंडर परफॉर्मेंस दिखाई पड़ रही है। लास्ट एक हफ्ते में सबसे ज़्यादा गिरने वाले स्टॉक में लीड कर रहा है Britannia, B P C L आठ परसेंट डाउन है, Bajaj Finserv, B E L, N T P C, ये सारे के सारे वो stocks हैं जो कि लास्ट एक हफ्ते में आठ आठ दस दस परसेंट के आसपास गिरे हैं। वहीं लास्ट एक हफ्ते में जो सिर्फ और सिर्फ चार स्टॉक हैं, मतलब forty six stocks have have fallen only in last one week out of Nifty fifty basket. चार छियालीस स्टॉक गिरे हैं, जो चार स्टॉक थोड़े से पॉजिटिव रहे हैं वो हैं ये चार, जिसमें Hero MotoCorp, Titan, M and M और आयशर मोटर्स शामिल हैं। लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों, मेरी नज़रें हमेशा उन stocks पर रहती है जिनको कि मार्केट एक्यूमुलेट कर रही है। तो उन stocks में कौन कौन से stocks हैं? H U L, H D F C bank, Bajaj Finserv, इसके अलावा Axis bank, UltraTech cement और the other stocks, जहां पर पिछले दिन के कंपैरिजन में हमको हायर डिलीवरी परसेंटेज दिखाई पड़ रहा है। स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ या स्टॉक स्पेसिफिक एनालिसिस के लिए दोस्तों कुछ stocks हैं जिनमें की बड़ी न्यूज़ है, उनको स्टडी कर लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक है पेटीएम। अब पेटीएम ने ये बात बोली है कि अभी तक तो उनका जो धंधा था इंडिया में ही बंद होने वाला था, लेकिन पेटीएम ने अपने जो मंशाएँ हैं उनको क्लियर कर दिया है कि Paytm is going to expand its UPI services internationally, ताकि इंडिया के जो ट्रैवलर्स बाहर ट्रैवल कर रहे हैं यूएई में, सिंगापुर, फ्रांस, मॉरिशस, भूटान, नेपाल, तो इन जगह पर जो भी ट्रैवलर्स जा रहे हैं वो पेटीएम के मदद से अपना कैशलेस ट्रांजैक्शन कर सकेंगे और यूपीआई सर्विसेज के बेनिफिट उठा सकेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त मूव है, जिसकी वजह से मेरे हिसाब से पेटीएम में आपको एक पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन भी रखनी चाहिए। और पेटीएम में दोस्तों ऐसी कंपनी जिसके कि धंधा को ही आरबीआई बंद करा दे कि भैया ऐसा है आपके, आपका धंधा ही बंद हो जाएगा, अब आपको कुछ नहीं करना है, आपका यूपीआई एनसीपीआई के द्वारा बंद हो गया, लोगों ने यूज़ करना बंद कर दिया, इससे ज़्यादा ख़राब और क्या होगा। अल्टीमेटली दोस्तों ये कंपनी वो है जिसने इस लेवल से भी रिकवर किया है। 400 के प्राइस से stock has risen to 800 levels और अभी कंपनी इंटरनेशनल लेवल पर अपने प्रोडक्ट को पिच करने की बातचीत कर रही है। Again I am not telling you to buy the stock, but मेरे हिसाब से दोस्तों ये एक बहुत ही ज़बरदस्त बिजनेस मॉडल है। जैसा कि मैं पहले बोलता था जोमेटो को लेकर के, वैसा ही मैं पेटीएम को लेकर के भी बहुत पॉजिटिव हूँ। They are very very good business models. It is just that how promoters are able to capitalize these models. Great business, great, great business model. मेरे हिसाब से आपको इस स्टॉक को डेफिनेटली स्टडी करना चाहिए। एक और स्टॉक दोस्तों जिसमें कि मिडास टच होता हुआ दिखाई पड़ रहा है और मिडास टच आया है from the side of Adani group as always. वो जिसको भी टच करते हैं that happens to be Midas touch. Those people who are not aware what is Midas touch they can Google it. Notwithstanding दोस्तों पीएसपी प्रोजेक्ट में गुड न्यूज़ ये आ रही है कि अडानी ग्रुप नेगोशिएशन कर रहा है और पीएसपी प्रोजेक्ट्स में अपने स्टेक को बढ़ाने के मूड में है। बढ़ाने के क्या मतलब फ्रेश एक्वायर करने के मूड में है और अपना स्टेक पीएसपी प्रोजेक्ट्स में वो लाने वाले हैं। अगर आपको पता नहीं है पीएसपी प्रोजेक्ट करते क्या हैं तो पीएसपी प्रोजेक्ट बिल्कुल उसी बिजनेस में है जिस बिजनेस में अडानी ग्रुप पूरी तरह से लिप्त है, which includes industrial, institutional, government, इसके अलावा रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स इन इंडिया। और कंपनी ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम किया है in past three to four years. और जिस तरीके से कंपनी ग्रो कर रही है, it has already been awarded with the fastest growing construction company in India. तो आप समझ सकते हैं इस तरह की कंपनी पे अडानी ग्रुप बेट करने वाला है। नो वंडर स्टॉक आज के दिन पाँच परसेंट के आसपास पॉजिटिव था। इनफैक्ट स्टॉक अपने हाइज 850 के लेवल से रिट्रेस करके 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पर ऑलरेडी आ चुका है। सो मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक पे आपकी नज़रें होनी चाहिए। स्टॉक 672 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है एंड मिडास टच के चलते ये stock you should not be surprise कि स्टॉक अगले आने वाले कुछ महीनों में या फिर कुछ सालों में you know अच्छे खासे वैल्यूएशन पे आता हुआ दिखाई पड़े। सो मेरे हिसाब से स्टॉक में आपकी नज़रें डेफिनेटली होनी चाहिए। This stock has, this company itself has a lot of potential. इस कंपनी में as it is by virtue of being in such a good business और जिस तरीके से प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट करते हैं ये खुद ही बिजनेस, अच्छा बिजनेस मॉडल है। बट जिस तरीके से अडानी ग्रुप इसमें इन्वेस्टमेंट करने वाला है, I am going to से कि स्टॉक को आपको डेफिनेटली स्टडी करके अपनी वॉच लिस्ट पे ऐड करना चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक दोस्तों जिसको कि आपको स्टडी करना चाहिए और अपने वॉच लिस्ट पे ऐड करना चाहिए, स्टॉक का नाम है अतुल ऑटो। गवर्नमेंट ने अभी कुछ दिनों पहले, आपको याद होगा कुछ हफ्तों पहले गवर्नमेंट ने बोला था कि जितने भी थ्री व्हीलर्स हैं उन पे अभी कोई भी सब्सिडीज़ नहीं मिलेंगी। लेकिन दोस्तों गवर्नमेंट ने थ्री व्हीलर्स पे सब्सिडीज़ को रीस्टोर कर दिया और ये पॉजिटिव न्यूज़ सिर्फ अतुल ऑटो के लिए नहीं है बल्कि बजाज ऑटो के लिए भी है, क्योंकि ट्राई साइकिल्स बनाने वाली जो दो ही लीडिंग कंपनीज हैं Bajaj auto and Atul auto हैं, तो बहुत सारी companies which includes Rico auto as well, लेकिन Atul auto is one of the मेजर बेनिफिशियरी। अगर स्टॉक के बारे में बात करें तो as you can see here stock अपने 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के लेवल से तो थोड़ा दूर है। अगर यहाँ पर स्टॉक रीट्रेस करके पूरा आ जाता तो थोड़ा सा और कॉन्फिडेंस बनता। सो इन स्टॉक को भी आप स्टडी कर सकते हैं। इसके अलावा और भी कई सारे stocks हैं which includes stock like HDFC bank जो कि अपने लाइफ टाइम हाइज को ब्रीच करने के बिल्कुल कगार पर खड़े हैं और यहाँ से अगर ब्रेकआउट होता है तो मैसिव अपसाइड होने के लिए तैयार है। अगर आप देखें तो इफ यू सी हियर, यहाँ पर हमको एक डब्ल्यू पैटर्न का फॉर्मेशन दिखाई पड़ रहा है और ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है विच हैपेंस टू बी, अगर आप देखें दोस्तों तो इंपॉर्टेंट लेवल तो ब्रीच हो गया। अब क्रूशियल लेवल है 1800 जिसके ब्रीच होने के बाद there is no stopping thereafter. Again this is not a buy और सेल रिकमेंडेशन, क्योंकि दोस्तों ये बाय और सेल ओपनली तो मना कर दिया गया है बोलने को। तो अपना स्टडी करिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछिए। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, हमारे प्राइवेट ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसका यूज़ करें, make use of that. Thank you so very much and you can be part of our family for lifetime and that too absolutely free of cost. Bye bye for now.